तो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि थंबनेल में आप देख चुके होंगे, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ecosystem के बारे में, जिसमें कि हम देखेंगे meaning then concept of ecosystem, उसके बाद में हम ब्रीफ में देखेंगे कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem, उसके बाद में हम देख लेंगे importance ऑफ ecosystem. हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले हम देख लेते हैं Meaning ऑफ ecosystem. जैसे कि आप जानते हैं कि ecosystem वर्ड जो है ये दो वर्ड से मिलके बना है। अगर हम इसको ब्रेक करें तो एक हमारा आ जाता है इको, दूसरा वर्ड आ जाता है सिस्टम। इको का मीन्स होता है इन्वायरमेंट, यानी कि आपके अराउंडिंग सराउंडिंग पेड़ पौधे जीव जंतु जो भी आप देख रहे हैं वो सारे इन्वायरमेंट का पार्ट है। सिस्टम का मीन्स होता है इंटरेक्शन, यानी कि जो भी पेड़ पौधे जीव जंतु हैं उनका आपस में इंटरेक्शन हो सकता है या फिर एक दूसरे के साथ में इंटरेक्शन हो सकता है। तो यही हमारा मिलके बनाता है ecosystem. Ecosystem यानी कि जो भी चीज़ें इन्वायरमेंट में प्रेजेंट हैं उनका या तो आपस में ही इंटरेक्शन सेम कैटेगरी का, या फिर उसके आसपास की चीज़ें यानी कि पेड़ पौधों के साथ में, वहाँ की एयर, वहाँ के एटमॉस्फेयर के साथ में इंटरेक्शन, यही होता है हमारा ecosystem. आप देख लीजिए इसकी एक रिटन Definition या सॉरी Meaning को देख लेते हैं हम। Meaning आ जाती है इसमें a natural functional ecological unit comprising of living organism and their non living environment, यानी कि एक नेचुरल फंक्शनल इकोलॉजिकल यूनिट है, जैसे कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं। लिविंग बींग्स हमारे ये जो भी चीज़ एक्वेटिक प्लांट्स पाए जा रहे हैं इनको कह लिया है, और साथ ही साथ ये हमारा जो रैबिट है ये भी लिविंग बींग्स है। और ये नॉन लिविंग एनवायरनमेंट, ये सन हो सकता है, सनरेज हो सकती हैं, साथ ही साथ ये पानी वगैरह जो भी कुछ है ये नॉन लिविंग एनवायरनमेंट है। तो इसके साथ में आपस में इन लोग का जो एक इंटरेक्शन है उसको हम क्या कहते हैं, एक तरीके से सेल्फ सपोर्टिंग सिस्टम है, उसी को हम कहते हैं ecosystem. I hope आप समझ गए होंगे। इसके बाद में Definition देख लीजिए, बहुत ही इजी Definition लिखी हुई है अकॉर्डिंग टू ए जी टेंसले। इनके अकॉर्डिंग Definition क्या कहती है ecosystem की, कि ecosystem जो है वो एक तरीके का ऐसा सिस्टम है जो कि लिविंग और नॉन लिविंग फैक्टर्स जो इन्वायरमेंट के हैं उनके इंटीग्रेशन से बना हुआ है। तो इसको आप समझ सकते हैं कि एक इन्वायरमेंट में लिविंग और एक नॉन लिविंग जो फैक्टर्स हैं उनके इंटरेक्शन से बना हुआ सिस्टम ही ecosystem कहलाता है। Definition को आप as it is word to word याद करेंगे। उसके बाद में हमारा आ जाता है Concept ऑफ ecosystem. इसका क्या मीन्स है देख लीजिए। जो ecosystem का Concept है ये एक ऐसा आइडिया है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो कंटिन्यूअली एक सेट ऑफ रिलेशनशिप में इंगेज रहते हैं। किसके साथ में इंगेज रहते हैं? जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो एक इंटरेक्शन में इंगेज रहते हैं जो कि रहता है नॉन लिविंग फैक्टर्स के साथ में या अदर एलिमेंट कुछ भी हो सकते हैं जिस भी इन्वायरमेंट में वो रहते हैं उनके साथ में। कुल मिला के वही चीज़ें थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करके लिख दी गई हैं। अगर आपने इसका Concept एक बार समझ लिया तो आपको Definition, Meaning और Concept तीनों चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। इसी के बाद में पॉइंट वाइज इसको देख लेते हैं। ecosystem जो होती है वो स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ बायोस्फीयर होती है, यानी कि बायोस्फीयर की सबसे छोटी यूनिट होती है जिसके पास ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिसमें कि लाइफ सस्टेन कर सके।
यानी कि इस यूनिट में इंटरेक्शन का मतलब ही ये होता है कि इंटरेक्ट करके वो लोग अपनी लाइफ को सस्टेन कर सकें, अपने आप को जीवित रख सकें। ऐसे कहने को तो अंटार्कटिका हुआ या फिर बहुत ज़्यादा हम एक ठंडी प्लेस को कंसिडर करें, वहाँ जाके मैं और आप ऐसे ईजिली नहीं रह पाएंगे। बहुत ही ज़्यादा जहाँ पे टेम्परेचर माइनस की कुछ डिग्रीज़ में चला जाता है, वहाँ पे मैं और आप नहीं रह पाएंगे क्योंकि वो हमारा ecosystem नहीं है, हमारी बॉडी टेम्परेचर उतना रेगुलेट नहीं कर पाएगा। लेकिन वहाँ के कुछ पोलर बियर्स हो सकते हैं या फिर कुछ ऐसे एनिमल्स हो सकते हैं जो उतने टेम्परेचर में रह सकते हैं, तो ये उन लोगों के लिए उनका ecosystem है, बट हमारा ecosystem नहीं है। यानी कि एक ऐसी फंक्शनल इकोलॉजिकल यूनिट जहाँ पे लॉन्ग नॉन लिविंग और लिविंग कंपोनेंट्स आपस में इंटरेक्ट करके अपनी लाइफ को सस्टेन कर सकें, उसको हम ecosystem कहेंगे। नेक्स्ट देख लीजिए पॉन्ड्स, यहाँ पे इज़ नहीं होगा, यहाँ पे आप ऐसा समझिए कि पॉन्ड्स हो सकता है, डेजर्ट हो सकता है और ग्रासलैंड्स हो सकते हैं, ये सब एग्जाम्पल हैं ecosystem के। ग्रासलैंड्स का जो ecosystem होगा वहाँ पे ऐसे एनिमल्स या ऐसी स्पीशीज़ पाई जाएंगी जो उस एरिया में रह सकती हैं, जैसे कि ग्रासलैंड में बहुत सारे जीव जंतु रह सकते हैं, गाय भैंस वगैरह। तो क्या गा-, गाय भैंस वगैरह को अगर आप पॉन्ड में भेज दीजिए तो क्या वो पानी में सर्वाइव कर पाएंगी? ऑब्वियसली नहीं। तो ये उनका ecosystem ग्रासलैंड हो गया। और जो ecosystem डेजर्ट, डेजर्ट में जो पाए जाते हैं, आ, कुछ ऐसे वो होते हैं प्लांट्स वगैरह जिनके ऐसे कटीले कुछ उनका स्ट्रक्चर बन जाता है कांटों वाला, तो वो इसलिए होता है क्योंकि वो उनका ecosystem है, वहाँ पे कुछ ऐसे एनिमल्स होंगे जो इनके साथ में सर्वाइव, सर्वाइव कर सकते हैं। तो ये एक पर्टिकुलर ecosystem का मतलब यही हुआ कि एक पर्टिकुलर प्ले, प्लेस पे लाइफ सस्टेन करने के लिए लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स इंटरेक्ट कर सकें। इसके बाद में देख लीजिए कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem. मेनली दो तरीके के कंपोनेंट ecosystem में पाए जाते हैं, जो कि हमारा फर्स्ट हो जाता है biotic component. Biotic component, bio जैसे कि आप जानते हैं बायोलॉजी में आप पढ़ते हैं जीव विज्ञान, यानी कि जो भी लिविंग चीज़ें होती हैं उनके बारे में। तो बायोटिक में हमारे आ जाते हैं प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स, पहले ऐसा समझिए कि बायोटिक और एबायोटिक क्या होता है। बायोटिक में हमारे लिविंग जो भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको कंसिडर किया जा सकता है। ये हमारे लिविंग में प्लांट्स भी आ जाते हैं और एनिमल्स भी आ जाते हैं। नॉन लिविंग कंपोनेंट वो होते हैं जिनके पास जीवन नहीं है, यानी कि जैसे कि मिट्टी है, सॉइल जिसको आप कहते हैं, टेम्परेचर है, वाटर है, ऐसा नहीं है कि ये जिंदा है, ये जिंदा नहीं है, जीवित नहीं है, तो इनको हम एबायोटिक कंपोनेंट कहते हैं। अब बायोटिक कंपोनेंट में जैसे कि मैंने बोला कि पेड़ पौधे और एनिमल्स आते हैं, तो पेड़ पौधों को हम प्रोड्यूसर्स की कैटेगरी में रखते हैं या फिर उनको हम ऑटोट्रॉफ्स भी बोलते हैं। ऑटोट्रॉफ्स जो वर्ड है इसका मतलब ये होता है कि सेल्फ फूड जो डराइव कर ले, यानी कि अपना खाना अपना भोजन खुद बना ले, उनको ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं। अब अपना खाना खुद बनाने का मतलब ऐसा नहीं है कि हम लोग भी अपना खाना खुद पकाते हैं, पकाना और बनाना यहाँ पे अलग चीज़ें होती हैं। तो अपना फूड जैसे कि प्लांट्स होते हैं वो अपना जो सिस्टम रहता है, उनका फूड सिस्टम वो अपना खुद ही बनाते हैं, उनको किसी और को आप लोग पानी वगैरह भले ही देते हो बट उनका जो फूड होता है वो सनलाइट और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से खुद ही बनाते हैं, तो उनको हम ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं। हेटरोट्रॉफ्स वो होते हैं जो इनसे अपना भोजन प्राप्त करें, यानी कि उनको इनका जो फूड होता है हेटरोट्रॉफ्स ये दूसरों से दूसरों से इन द सेंस ये प्लांट से अपना भोजन लेते हैं। हेटरोट्रॉफ्स का मतलब होता है यहाँ पे एनिमल्स भी हो सकते हैं, ह्यूमन बीइंग्स भी हो सकते हैं। ये कंज्यूम करते हैं इसलिए इनको हम कंज्यूमर्स भी बोलते हैं। एबायोटिक कंपोनेंट मैंने आपको बता दिया, जिसमें कि energy, material, soil, temperature, water, ये सारी चीज़ें आती हैं। अब देख लीजिए importance ऑफ ecosystem. Ecosystem का importance kya hota hai. Ecosystem हमें इनेबल करता है जिससे कि हम किसी ऑर्गेनिज्म को समझ सकते हैं। कोई भी एक ऑर्गेनिज्म, जैसे कि मैंने अभी बताया कि गाय, भैंस, बैल, इस टाइप के जो एनिमल्स हैं उनको अगर आप पानी में छोड़ दें तो क्या वो सर्वाइव कर पाएंगे? नहीं। या फिर आप मछली को है, मछली जो पानी में रहती है उसको अगर आप ग्रास लैंड वाले एरिया में ecosystem में छोड़ दें तो क्या वो सर्वाइव करेगी? नहीं। तो ये क्या करते हैं, हमें ऑर्गेनिज्म को समझने में भी हेल्प करते हैं। ecosystem डिफाइन करता है कि कौन सा एनिमल या कौन सा ऑर्गेनिज्म किस कैटेगरी का है, उसका क्या स्ट्रक्चर है। इस तरीके से हम इस चीज़ को समझ सकते हैं। दूसरी चीज़ इंश्योर्स बायोडाइवर्सिटी। जो ecosystem होता है उसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही टाइप के ऑर्गेनिज्म पाए जाएंगे। ecosystem का मतलब होता है कि वहाँ पे प्लांट्स भी होंगे, अलग तरीके के एनिमल्स होंगे, ऑर्गेनिज्म बहुत ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हो सकते हैं और ह्यूमन बीइंग और एनिमल्स भी हो सकते हैं। तो एक तरीके से ecosystem बायोडाइवर्सिटी को भी इंश्योर करता है। बायोडाइवर्सिटी का मतलब ये होता है कि कई सारी चीज़ें वहाँ पे पाई जाती हैं डिफरेंट काइंड्स की। तीसरा इसका पॉइंट है रिफ्लेक्ट इंटरकनेक्टेडनेस। इंटरकनेक्टेडनेस का मीन्स ये होता है कि ecosystem का अभी आपने देखा था मीनिंग कि लिविंग और नॉन लिविंग फैक्टर्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं, यानी कि एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। तो इस चीज़ को भी रिफ्लेक्ट करता है हमारा ecosystem. दूसरा है सेल्फ सस्टेनिंग। ecosystem का मतलब ये होता है ऐसे लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स का इंटरेक्शन जिससे कि लाइफ सस्टेन हो सके। तो ecosystem जो होता है वो सेल्फ सस्टेनिंग होता है। नेक्स्ट हो जाता है reminder of the wild world. जो ecosystem है उससे हमें वाइल्ड वर्ल्ड का भी रिमाइंडर एक तरीके से मिलता है, क्योंकि ecosystem में सिर्फ हम ही लोग नहीं हैं, कुछ एनिमल्स या फिर कुछ वाइल्ड एनिमल्स हो सकते हैं, वाइल्ड प्लांट्स हो सकते हैं, वो भी ecosystem के लिए इक्वली importance रखते हैं, वो भी हमें ये चीज़ समझ में आती है। नेक्स्ट हो जाता है हमारा रेगुलेटिंग द क्लाइमेट. Ecosystem से ही जो क्लाइमेट होता है उसको भी रेगुलेट किया जाता है, क्योंकि ecosystem में कोई भी चीज़ अगर एक्सेस में हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, मान लीजिए लिविंग बींग्स अगर ज़्यादा हो गए तो उनके लिए हो सकता है ये नॉन लिविंग फैक्टर्स जो हैं ये कम पड़ जाएंगे, तो इससे क्या हो जाएगा, क्लाइमेट पे कुछ इफेक्ट पड़ सकता है। इसलिए जब ये दोनों चीज़ प्रॉपर मात्रा में रहेंगी, प्रॉपर अमाउंट में रहेंगी, एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगी, तो क्लाइमेट भी हमारा रेगुलेट रहेगा।
नेक्स्ट हो जाता है sources of food and fuels. Ecosystem से हमें फूड भी मिलता है और फ्यूल भी मिलता है। नेक्स्ट, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, काम का लगा हो, तो इसको आप लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को कर सकते हैं। साथ ही साथ pdf आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, जो कि हमारा S P For Govt Job, आप चाहे तो इसको सर्च कर सकते हैं। Thank you for watching.